Dear students good morning. इस वीडियो में हम exercise three B class six को कंप्लीट करेंगे। इस एक्सरसाइज में हमें कॉमन फैक्टर के बारे में स्टडी करना है। कॉमन फैक्टर, जैसा कि नाम से क्लियर है, फैक्टर और जो कॉमन हो वो वाले फैक्टर। फैक्टर क्या होते हैं? जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व एंड सेवेंटी टू, तो हम पहले ट्वेल्व के फैक्टर्स लिखेंगे। अब ट्वेल्व के फैक्टर कौन कौन से हो सकते हैं? पहला हो सकता है वन मल्टीप्लाई ट्वेल्व, नेक्स्ट हो सकता है टू मल्टीप्लाई सिक्स, नेक्स्ट हो सकता है थ्री मल्टीप्लाई फोर। इसके बाद अगर आप देखें तो फोर मल्टीप्लाई थ्री इस तरह से दोबारा से रिपीट होना शुरू हो जाएगा। तो हमारे जो फैक्टर हैं इसको हमें लिख लेना है, तो ये बन जाएंगे one two three four six and twelve. तो ये तो हो गए हमारे ट्वेल्व के फैक्टर। अब सेवेंटी टू के हम लेंगे तो सेवेंटी टू को हम लिख सकते हैं वन मल्टीप्लाई सेवेंटी टू, फिर हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स, फिर हम लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाई, अब थ्री की टेबल में इसको आप सेवेंटी टू को डिवाइड करके देख लें तो ट्वेंटी फोर, फिर हम लिख सकते हैं फोर की टेबल में फोर वन जा फोर एंड फोर एट जा थर्टी टू, फिर फाइव की टेबल में ये नहीं आता है। सिक्स की टेबल में अगर हम देखें तो सिक्स ट्वेल्व जा, फिर सेवन की टेबल में भी नहीं आएगा, एट की टेबल में नहीं आएगा, नाइन टेन आगे नहीं आएगा, फिर से आगे जो है रिपीट होना शुरू हो जाएगा। तो ये हमारे फैक्टर हो गए सेवेंटी टू के। तो इनको अगर हम लिखें तो क्या क्या बनेंगे, one two three four six, फिर इधर से सॉरी मल्टीप्लाई नहीं लिखना है, कोमा लगाना है, फिर इधर से twelve eighteen twenty four thirty six and seventy two. अब हमें देखना है कॉमन कौन कौन से हैं। तो एक तो वन कॉमन है, एक टू है, एक थ्री है, फोर है, सिक्स है और ट्वेल्व है। तो ये जो हैं हमारे कॉमन फैक्टर बन जाएंगे। इसको हमें आंसर में लिख देना है one two three four six and twelve. Next question भी ऐसे ही आपने करना है। ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी है तो आप क्या करेंगे, पहले ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स लिखेंगे तो वो बन जाएंगे वन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, फिर टू की टेबल में ये नहीं आता है, थ्री में भी नहीं आता है, फाइव में आता है तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव। उसके बाद अगर आप फिफ्टी का देखें तो फिफ्टी के फैक्टर बनेंगे वन मल्टीप्लाई फिफ्टी, two multiply twenty five and five multiply ten. तो ये बन जाएंगे फिफ्टी के। अब ट्वेंटी फाइव के फैक्टर ऐसे यू शेप में लिखना होता है हमें, कैसे, वन फिर फाइव, दोनों बार फाइव है तो एक ही लिखना है, फिर ट्वेंटी फाइव, और फिफ्टी का बनेगा one two five ten twenty five and fifty. तो आप देखें इनमें कॉमन कौन कौन से हैं, तो कॉमन है वन फाइव ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही आपने ये जो जितने भी हमारे सम हैं इनको कंप्लीट करना है और कॉमन फैक्टर इसमें फाइंड आउट करना है। तो करने का तरीका आपको बता दिया कि पहले जो है एक वर्ड लो और उसके जितने फैक्टर बन सकते हैं वन से स्टार्ट कर देना आपने, वन टू थ्री फोर जिसकी भी वो टेबल में आता है। जैसे सिक्सटी सिक्स है तो ये वन मल्टीप्लाई सिक्सटी सिक्स लिख सकते हैं इसको, फिर हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई थर्टी थ्री, फिर हम लिख सकते हैं three multiply twenty two, next बन सकता है सिक्स मल्टीप्लाई इलेवन, इस तरह से। और जो सिक्सटी फोर है अगर इसके हम फैक्टर बनाएं तो one multiply sixty four, two multiply two three जा और टू टू जा फोर, तो थर्टी टू आ जाएगा। थ्री की टेबल में नहीं आएगा ये। इस प्रकार आपने इसको सॉल्व करना है। तो फिर आपने देखना है कि कॉमन कौन कौन से फैक्टर हैं वो आपके आंसर में आ जाएंगे। तो इसके जो कॉमन फैक्टर बनेंगे सी पार्ट के, सी पार्ट के कॉमन फैक्टर आपके बनेंगे वन एंड टू। आंसर बता देता हूँ मैं आपको, खुद ट्राई करना है इसको। डी के लिए अगर आप देखें तो इसका कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है तो वन आएगा आंसर, वन बन जाएगा। नेक्स्ट ई पार्ट का अगर आप देखें तो इसके कॉमन फैक्टर बनेंगे one five twenty five. Next वाले के बनेंगे वन थ्री एंड नाइन। और नेक्स्ट जी पार्ट के बनेगा वन, क्योंकि इनमें कोई भी कॉमन नहीं है। जिनमें कुछ भी कॉमन नहीं होता उनमें वन कॉमन जरूर होता है, क्योंकि वन जो है वो हर एक का फैक्टर होता है। नेक्स्ट जो है एच, एच में अगर आप देखें तो इसमें आएगा वन थ्री एंड नाइन। तो ये थे आपके फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में है फाइंड HCF। अब फर्स्ट वाले में था कॉमन फैक्टर ओनली, इसमें है HCF। HCF की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो इसको अगर हमें निकालना है, इसके दो मेथड होते हैं। एक तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड जो इस प्रकार किया जाता है, लेकिन इसमें हमें बोला गया है of the numbers by listing the factors. तो हमें जो है पहले फैक्टर्स लिखने हैं, फिर उनमें कॉमन जो हाईएस्ट कॉमन होगा वो हमें फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है जैसे 24 एंड 72, तो 24 के हम फैक्टर की लिस्ट बनाएंगे तो वो कौन-कौन से बनेंगे। एक तो बनेगा 1 मल्टीप्लाई 24, एक बनेगा 2 मल्टीप्लाई 12, एक बनेगा 3 मल्टीप्लाई 8, एक बनेगा Four multiply six, four six या ट्वेंटी फोर, फाइव की टेबल में ये नहीं आएगा तो इतने ही बनेंगे। तो इसको हम लिस्ट बना लेते हैं इसकी एक बार। तो लिस्ट इसकी बनेगी one two three four six eight twelve and twenty four. अब हम सेवेंटी टू के फैक्टर निकालते हैं। तो सेवेंटी टू के कौन कौन से बनेंगे? One multiply seventy two, two multiply thirty six, three multiply twenty four, four multiply eighteen, फिर नेक्स्ट सिक्स मल्टीप्लाई ट्वेल्व। तो इसको अगर हम फैक्टर्स में लिखें तो one two three four six twelve eighteen twenty four thirty six and seventy two. तो आप देखें सबसे बड़ा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इनमें कौन सा है। तो अगर हम देखें ध्यान से तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है वो है ट्वेंटी फोर। तो आंसर इसका आप देंगे ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी प्रकार आपने करना है। नेक्स्ट वाले में अगर आप देखें फोर्टी फाइव एंड एटी वन, तो फोर्टी फाइव के फैक्टर आपने लिखने हैं और एटी वन के लिखने हैं। तो कौन कौन से हाईएस्ट बनेंगे? फोर्टी फाइव का अगर हम देखें तो वन मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव, फिर हम इसको लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाई फिफ्टीन, फिर हम लिख सकते हैं फाइव मल्टीप्लाई नाइन। तो इसको हम लिख लेते हैं one three five nine fifteen forty five. अब नेक्स्ट जो हमारी स्टेटमेंट है वो है एटी वन। तो एटी वन के जो फैक्टर बनेंगे वो होंगे वन मल्टीप्लाई एटी वन, फिर टू की टेबल में नहीं आएगा, थ्री की टेबल में थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिर नेक्स्ट नाइन की टेबल में आ सकता है नाइन नाइन जा एटी वन। तो इसके फैक्टर बन गए one three nine twenty seven eighty one. अब आप देखें मैक्सिमम बड़े से बड़ा कॉमन फैक्टर है वो है नाइन, तो highest common factor HCF is equal to nine. तो ये था आपका मेथड जिससे आपको इन सम को सॉल्व करना है। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसमें निकालना है। फर्स्ट क्वेश्चन में ओनली कॉमन फैक्टर था, कौन कौन से कॉमन है तो वो हमने लिखे। इसमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिखना है आपने। तो सी पार्ट का अगर आप देखें तो सी का बनेगा कॉमन फैक्टर थ्री, डी के लिए अगर आप निकालेंगे तो बनेगा ट्वेंटी सिक्स, ई के लिए बनेगा थ्री। एफ के लिए बनेगा thirty six highest common factor जो है, और जी का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बनेगा वन, क्योंकि ये को प्राइम नंबर्स हैं। नेक्स्ट जो बनेगा वो बनेगा नाइन। तो ये थी आपकी एक्सरसाइज थ्री बी, इसको आपने कंप्लीट कर लेना है।